नमस्कार, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Midcap Masala. और इस शो में हम फोकस करेंगे मिड कैप stocks में। अभी सेक्टरल इंडेक्स लाल निशान में ही कारोबार कर रहे हैं। मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों में भी आज भारी बिकवाली देखने को मिल रही है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो बिल्कुल नेगेटिव आ चुके हैं। इंडिया विक्स 45 परसेंट ऊपर इस वक्त कारोबार कर रहा है। और बैंक निफ्टी भी देखेंगे तो करीब 1426 अंकों की भारी बिकवाली आज बैंक निफ्टी में देखने को मिल रही है। सबसे ज्यादा वीकनेस है मेटल stocks में, पाँच परसेंट नीचे Nifty मेटल कारोबार कर रहा है। रियल्टी आज नीचे है, सरकारी बैंकों में आज बिकवाली है, चार चार परसेंट नीचे आज सभी कारोबार कर रहे हैं। तो कोई भी इंडाइसिस ऐसा नहीं है जो कि थोड़ा सहारा देने की कोशिश कर रहा है, सभी में गिरावट है। एक एफएमसीजी और फार्मा को छोड़ दें, वहां पर थोड़ी कम गिरावट है, लेकिन बाकी सभी सेक्टरल इंडेक्स आज तीन से चार परसेंट की बिकवाली के साथ कारोबार कर रहे हैं और कहीं से कोई सपोर्ट नहीं नजर आ रहा है। पूरा का पूरा बाजार ही आज लाल निशान में है। Nifty में जो सेक्टर देखिए, एक तबका आपको नजर आएगा जो कि हरे निशान में कारोबार कर रहा है। एफएमसीजी के चार stocks, चारों एफएमसीजी, Nifty में चार stocks भी एफएमसीजी काउंटर्स, एचयूएल एक परसेंट ऊपर, नेस्ले, ब्रिटानिया, टाटा कंज्यूमर और सन फार्मा ये हल्की बढ़त के साथ कारोबार कर रहे हैं और तीन चारों के चारों एफएमसीजी काउंटर्स हम देख पा रहे हैं। बाकी सभी में आज भारी गिरावट देखने को मिल रही है। टॉप लूजर है आज का ओएनजीसी, साढ़े छह परसेंट नीचे, टाटा मोटर्स में गिरावट है, अदानी पोर्ट्स, टाटा स्टील, हिंडाल्को सभी में चार से पाँच परसेंट की वीकनेस इस वक्त देखने को मिल रही है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो भी अगर आपको दिखाएं तो वहां पर भी ज़्यादातर stocks आज लाल निशान में ही हैं। मार्केट ब्रेथ भी बेहद ही नेगेटिव। एनएसई में करीब दो हज़ार तीन सौ सैंतालीस stocks ऐसे हैं जो कि लाल निशान में इस वक्त कारोबार कर रहे हैं। और वायदा बाजार में भी देखेंगे तो उसमें भी ज़्यादातर stocks आज हम देख रहे हैं कि लाल निशान में एक सौ सत्तर, केवल पाँच stocks ऐसे हैं जो कि हरे निशान में, बाकी सभी stocks में आज भारी बिकवाली देखने को मिल रही है। तो क्या मिड कैप, क्या स्मॉल कैप सभी आज टूट रहे हैं और जो प्रेशर आ रहा है वो आज ग्लोबल मार्केट से आ रहा है। एशियाई बाजारों में आज हम चौतरफा बिकवाली देख रहे हैं। जापान और कोरिया के बाजार आठ से बारह परसेंट टूट चुके हैं और उसी का असर भारतीय बाजारों पर भी आज हम देख सकते हैं। हमारे साथ एक्सपर्ट जुड़ चुके हैं, एडलिटेक डॉट इन से आदित्य अरोड़ा, अरोड़ा हमारे साथ मौजूद हैं। Aditya ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। तो हफ्ते की शुरुआत तो बेहद ही कमज़ोर हुई है, इतना भारी सेल ऑफ बाजार में, और एशियाई बाजारों को भी अगर हम देखें, क्योंकि उसको भी टच करना ज़रूरी होगा। जापान के बाजार तो हम कहीं पढ़ रहे थे कि कोविड के समय भी इतनी गिरावट नहीं आई जिस तरह का सेल ऑफ हम पिछले कुछ दिनों से निकई में देख रहे हैं। ये जो सेल ऑफ आ रहा है, आपको क्या लग रहा है और कितना गहरा सकता है? अगर एंट्री लेना हो तो क्या आज सही है? मतलब अगर कुछ स्पेसिफिक क्वालिटी stocks में क्या एंट्री लेने का ये सही समय है, या फिर मार्केट के इस गिरावट को, इस यूफोरिया को थोड़ा सेटल होने दें अभी?
वेरी गुड आफ्टरनून। देखिए, सबसे पहले इसके अलग अलग पहलू हैं कि आपका शॉर्ट टर्म नजरिया क्या है, आपका लॉन्ग टर्म नजरिया क्या है। अगर मैं uh, सिर्फ शॉर्ट टर्म की बात करूँ, एक एकदम शॉर्ट टर्म की, एक दो दिन एक हफ्ते की बात करूँ, तो मुझे लगता है कि जो सेलिंग है बहुत ज्यादा एग्जैजरेट हो गई है और uh, इसलिए थोड़ा बहुत रिबाउंड आ सकता है। आज फेड की भी इमरजेंसी मीटिंग है, तो थोड़ा बाजार को सपोर्ट करने के लिए पॉलिसी मेकर्स कुछ करेंगे, बाजार को थोड़ा सहारा देंगे। तो एक्सट्रीमली शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि अगर निकाय की मैं बात करूँ, वो अभी thirty one thousand one thirty four चल रहा है। मुझे लगता है थर्टी थाउजेंड एक अच्छा सपोर्ट हो सकता है। बाजार जब तक थर्टी थाउजेंड को सपोर्ट कर रहा है वहां पे रिबाउंड आ सकता है और वो ग्लोबल मार्केट को थोड़ा बहुत सहारा दे सकते हैं। और अगर मैं यूएस बाजार की भी बात करूँ तो यहाँ पे रसेल्स टू थाउजेंड जो वहाँ का स्मॉल कैप इंडेक्स है, वहाँ पे भी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू अभी वो चल रहा है और टू थाउजेंड का जो लेवल है वो अहम लेवल है, उसको वॉच आउट करना चाहिए। अगर वो थोड़ा स्टेबलाइज हो जाता है वहाँ पे तो वहाँ पे भी रिबाउंड देखा जा सकता है। ये सब नजरिया मेरा एक दो दिन एक हफ्ते के हिसाब से है। और अगर हम थोड़ा लंबा नजरिया बनाएं, एक दो महीने का, तीन महीने का, तो मुझे लगता है कि ये सिर्फ पहला लेग ऑफ गिरावट है, इनिशियल स्टार्टिंग है गिरावट की, और ये जो मंदी है वो गहरा सकती है। अगर जो मैंने लेवल्स बोले वो ब्रीच हो जाते हैं सस्टेनेबली डे, डेली बेसिस पे, तो मुझे लगता है शायद गिरावट बढ़ सकती है। और Nifty की बात करते हैं, Nifty Nifty मुझे लगता है फिर एक लेवल बेस्ड अप्रोच सकते हैं। यहाँ पे फिफ्टी डीएमए जो आती है वो आती है twenty three thousand nine hundred पे, और अभी Nifty ने आज लो उतना ही बनाया है twenty three thousand nine one two Nifty futures ने। तो आ, हर जगह एक ग्लोबल मार्केट, डोमेस्टिक मार्केट एक सपोर्ट बाजार स्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है। अगर स्टेबलाइज कर जाता है तो एक बाउंस बैक आ सकता है। अगर जो मैंने Nifty पे लेवल बताया twenty three thousand nine hundred से लेके twenty three thousand eight hundred breach हो जाता है तो मुझे लगता है फिर ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से लेके ट्वेंटी वन थाउजेंड के लेवल खुल जाते हैं एक दो महीने में। तो ओवरऑल बाजार का टेक्सचर बेरिश ही है। <coughs> सिर्फ एक्सट्रीमली शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि बाजार ओवरसोल्ड हो गया, ओवरसोल्ड हो गया है, एक बाउंस बैक देखा जा सकता है।
ठीक है, एक ओवरसोल्ड हो चुका है मार्केट, अब बेरिश ग्रिप में आ चुका है क्योंकि 24,000 के नीचे भी अब हम फिसल चुके हैं। और सुबह ही हम बात कर रहे थे कि अगर वो लेवल टूटा और बैंक Nifty में इक्यावन हज़ार का लेवल टूटा तो फिर एक बेरिश ग्रिप में आ चुका है अब बाजार, थोड़ा बाउंस बैक आ सकता है, लेकिन फिलहाल थोड़ा सेटल हो जाने दे बाजार को अभी, क्योंकि ये ग्लोबल सिनेरियो है जो कि इस वक्त कमज़ोर हो रहा है, तो वहाँ पर किस तरह का डेवलपमेंट होता है उसको देखते हुए भारतीय बाजार अब आगे की चाल यहाँ से तय होगी भारतीय बाजारों के लिए। तो 360 डिग्री व्यू रखना होगा, आप अपने बाजारों को तो वॉच कीजिए ही, लेकिन बाकी जो इंडाइसेस है, बाकी जो एशियन मार्केट है, यूएस मार्केट है, वहाँ पर भी इंडाइसेस आपको कड़ी नज़र उधर भी रखनी पड़ी रखनी होगी, क्योंकि अगर वहाँ के भी कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स टूटे तो उसका असर वापस से भारतीय बाजारों पर आ सकता है। तो चलिए, ये है इस वक्त की रणनीति। बाजार पर थोड़ा और करेक्शन आ सकता है, तो जो भी रणनीति आप अपना रहे हैं उसको थोड़ा संभल के ट्रेड कीजिए। आदित्य, फिर आपसे यही समझना चाहेंगे, अगले तीन ट्रेड के मौके इस वक्त आप कहाँ पर देख रहे हैं?
ये लेवल पे जैसे न्यूज फ्लो आता है वैसे बाजार के डायनामिक्स चेंज होते हैं, वैसे बाजार का स्ट्रक्चर चेंज होता है। बट दो सेक्टर जो मुझे काफी पसंद है अभी इस माहौल में, वो है Nifty फार्मा और Nifty एफएमसीजी। दोनों सेक्टर अभी आउट परफॉर्म कर रहे हैं और मुझे लगता है कि मनी रोटेशन होगा तो इसी सेक्टर में आएगा, इसमें गिरावट कम आएगी, बट ओवरऑल बाजार घटेगा तो हर एक में गिरावट देखने को मिल सकती है। बट जो डिफेंसिव स्पेसेस है जैसे फार्मा, एफएमसीजी, यहाँ पे गिरावट थोड़ी सी कम हो सकती है, तो एक अच्छी हाइडिंग स्पेस है अभी के करंट सिनेरियो में। बट ओवरऑल थोड़ा सा कॉशियसली बाजार में चले तो वो एक अच्छी रणनीति रहेगी। थोड़ा बाजार में स्टेबिलिटी आ जाने दीजिए, फिर आगे बढ़िए, वो अच्छा अप्रोच रहेगा।
ठीक है, तो फिलहाल बाजार में थोड़ी स्टेबिलिटी आने दीजिए और ऐसे में भी थोड़ा स्टेबल हुए मार्केट तो एफएमसीजी, फार्मा जैसे stocks पर अभी फिलहाल आप नज़र रखिए। तो क्या कोई स्पेसिफिक स्टॉक नहीं है आदित्य जहां पर कोई ट्रेड लिया जा सकता है, या अभी आप थोड़ा वेट करेंगे?
देखिए, मुझे लगता है नेस्ले कंपैरेटिवली अच्छा लग रहा है, बट stocks भी बता थोड़ा सा डर लगता है कि लोग एग्रेसिव रिस्क नहीं ले ले, ऑल इन नहीं कर दे stocks पे, आ, क्योंकि रिस्की माहौल है। बट थोड़ा रिस्क मैनेजमेंट के साथ थोड़ा थोड़ा अगर करे काम तो नेस्ले अच्छा लगता है। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पे इसको बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस रहेगा टू फोर फाइव जीरो का और टारगेट रहेंगे टू फाइव फाइव जीरो से लेके टू सिक्स डबल जीरो।
ठीक है, तो लेकिन कोशिश करिए अगर ट्रेड आप अवॉइड भी कर सकते हैं तो आप अवॉइड कर सकते हैं, ज़बरदस्ती कोई ट्रेड लेने की सलाह नहीं है। जैसा कि आदित्य भी कह रहे थे कि थोड़ा मार्केट को स्टेबल होने दे, उसके बाद ही यहाँ पर कोई नज़रिया आप अपनाएं। आगे बढ़ते हैं और मिड कैप में इस वक्त किस तरह का एक्शन नज़र आ रहा है, स्टॉक स्पेसिफिक अगर देखें तो मिड कैप शेयरों के हाल क्या हैं, ये बताने के लिए गौरव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गौरव, बताइए मिड कैप stocks कैसा परफॉर्म कर रहे हैं?
जी हाँ, तो आज अगर हम मार्केट में बात करें तो कहीं पे एक सेल ऑफ का हमें सब ओवरऑल जो एनवायरनमेंट है वो हमें देखने को मिल रहा है। Nifty जो है वो भी नीचे है। इसी के साथ साथ मिड कैप इंडेक्स में भी हमें कहीं पे गिरावट ही देखने को मिल रही है। उससे पहले सबसे पहले बात करते हैं कुछ ऐसे stocks की जहाँ पे हमें खबरों के दम पे एक अच्छा ट्रैक्शन जो है वो देखने को मिल सकता है। सबसे पहले आता है आई एक्स, क्योंकि यहाँ पे एक मंथली जो वॉल्यूम्स है उसमें काफ़ी अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिल रहा है। जो ट्रेडिंग वॉल्यूम्स है वो सबसे ज़्यादा मंथली वॉल्यूम जो है वो आई एक्स ने इस महीने में अचीव किए हैं। इसके साथ साथ अगर हम रिकॉर्ड वॉल्यूम्स की बात करें तो वॉल्यूम्स में कहीं पे 400% का वाई वाई ग्रोथ जो है वो हमें देखने को मिला है। अगली बात करते हैं अशोका बिल्डकॉन की, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें कंपनी की तो कंपनी जो है वो एज अ एल वन जो कि लोएस्ट बिडर होता है उस रूप में आते हुए हमें देखने को मिल रहा है एम एम आर दो एम एम आर प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसका वैल्यू जो है वो 1280 करोड़ का हो सकता है। और आखिर में हिंदवेयर होम्स की भी अगर बात करें तो उस पर भी नज़र रखने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे जाके बोर्ड मीटिंग होने वाली है नाइन्थ अगस्त को, जहाँ पे फंड रेजिंग जो है वो कंसिडर हो सकती है। बट हालांकि इन सब न्यूज़ फ्लोज के बावजूद इस इन सब stocks में हमें आज एक गिरावट देखने को मिल रही है। अगर हम बात करें ओवरऑल मिड कैप स्पेस की भी, तो सबसे पहले अगर हम बात करें यूपीएल की, तो वहाँ पे एक थोड़ी जो पहले एक ग्रीन पॉजिटिव साइन जो है वो आज के दिन में देखने को मिल रहा था, बट वहाँ पे भी एक गिरावट देखने को मिल रही है। उसके बाद बाद अगर हम टॉप लूजर्स की बात करें तो कहीं पे वहाँ पे बीएसई आ गया, कल्याण ज्वेलर्स आ गया, ऐसे कई नाम जो है वो आज के दिन में उभरते हुए आ रहे हैं, जहाँ पे सेवन परसेंट से भी ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है। इसी के बाद बाद अगर हम बात करें जीएमआर इंफ्रा की, नायका की और ऊपर सेल की भी, तो वहाँ पे भी हमें छः छः परसेंट से भी एक ज़्यादा फॉल आज के दिन में देखने को मिला था। तो अगर हम बात करें ओवरऑल मिड कैप स्पेस की भी, तो वहाँ पर भी कुछ ज़्यादा खास नज़र जो है वो आज के दिन में नहीं देखने को मिल रहा है। कहीं पे एक ओवरऑल सेल ऑफ ही देखने को मिल रहा है, और उसमें भी कहीं पे अगर ये तीन stocks की बात करें तो उसके अलावा जो सेल ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक आज के दिन में हमें देखने को मिल रहा है।
ठीक है, तो भारी सेल ऑफ है आज के दिन। आ, ये इस वक्त कुछ व्यूज़ यहाँ पर, आ, ये इस वक्त की चाल और जो बड़े लूजर्स थे वो अभी गौरव आपको बता। रुक करते हैं हमारे अगले सेगमेंट का ऑप्शन के चैंपियन, और हमारे साथ फिनवर्सिफाई से ध्वनि पटेल मौजूद हैं। Dhwani, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। बताइए कहाँ पर देख रही हैं आप ट्रेड के मौके इस बाजार में?
गुड आफ्टरनून। यहाँ पे बाजार का मूड और माहौल दोनों ही यहाँ पे बेरिश साइड का ही बना हुआ है, तो यहाँ पे शॉर्ट साइड के ही ट्रेड्स हम अभी फिलहाल के लिए रेकमेंड कर रहे हैं। uh, मेरा फोकस अभी फ्रेश शॉर्ट पोजीशंस के लिए जाता है पीएफसी में। पीएफसी में अगर आप देखें तो चार्टिकल स्ट्रक्चर यहाँ पे वीक हो चुका है। 510 का जो यहाँ पे एक अहम सपोर्ट था वो ब्रेक हो चुका है, तो आप इसको पुट ऑप्शन के जरिए ट्रेड करें। पाँच सौ रुपए का पुट ऑप्शन आपको खरीदना रहेगा।
बाईस रुपए का इसका ट्रिगर प्राइस है, बाईस रुपए पे इसको आप खरीदें। थर्टी टू का इसका लक्ष्य बनता है और साढ़े सत्रह रुपये का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है इसके अंदर। यहाँ पे इसका लॉट साइज तेरह सौ का है, तो आपका अधिकतम मुनाफा जो है वो तेरह हजार का हो सकता है और अधिकतम नुकसान जो है वो पांच हजार आठ सौ पचास का वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड बनेगा। बट ट्रिगर पॉइंट इसका है वो बाईस रुपए के ऊपर जैसे इसका पुट का प्राइस जाता है वहां पे ट्रिगर पॉइंट है, वहां पे आपको इसको खरीदना है। तो यहाँ पे स्टॉक के बेरिश मोमेंटम के साथ पैसा बनेगा।
तो 500 की पुट खरीदने की सलाह है पीएफसी पर, लक्ष्य बत्तीस रुपए का अधिकतम मुनाफा इसमें तेरह हजार तक का हो सकता है। पीएफसी पाँच परसेंट नीचे आज, गिरावट यहाँ से और बढ़ सकती है। तो ये है सलाह ध्वनि की इस स्टॉक इस स्टॉक पर। लेकिन एक सेबी का रिस्क डिस्क्लोजर भी चला देते हैं आपके लिए। अगर आप ऑप्शन में ट्रेड कर रहे हैं तो संभल के ट्रेड कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को इसमें नुकसान हो, हो सकता है। आगे बढ़ते हैं और एक खबर का रुख करते हैं। और सरकार ने एलआईसी को वैल्यू बढ़ाने के लिए पांच पॉइंट की स्ट्रैटेजी का सुझाव दिया है। पूरी खबर जानते हैं अनुराग शाह। अनुराग बताइए।
देखिए, आज तो एलआईसी के शेयर में गिरावट है, लेकिन पिछले एक साल के अंदर एलआईसी के स्टॉक ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है और वैल्यू एनहांसमेंट के लिए सरकार के द्वारा फाइव पॉइंट स्ट्रेटजी एलआईसी को सुझाई गई है और उस पर एलआईसी काम भी कर रहा है। सबसे पहला जो उसमें पॉइंट है वो है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन का, तो उसके लिए एलआईसी डाइव स्ट्रेटजी पे काम कर रहा है और पूरी तरह से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, जिसमें कस्टमर ऑनबोर्डिंग से लेकर ऑपरेशन से लेकर जो डिजिटल रूप में किए जा सकेंगे, और बॉस्टन कंसल्टेंसी ग्रुप को भी रोप इन किया है और एक नया ऐप भी लेके आएगा एलआईसी, जिसमें जिस ऐप के जरिए कस्टमर अपनी पॉलिसी पे लोन ले पाएगा, क्लेम सेटल हो पाएगा किसी भी जगह पे। ये दूसरा जो पॉइंट है वो है वैल्यू रियल स्टेट के जरिए। तो जिस तरह से एलआईसी की देश भर के अंदर 1900 प्रॉपर्टीज़ है, जिसका वैल्यूएशन पचास हज़ार करोड़ से एक लाख, कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि इससे भी ज़्यादा है, तो उनमें से 1400 प्रॉपर्टीज़ पे एलआईसी के ऑफिसेज है, लेकिन 500 प्रॉपर्टीज़ है जो रेंट पे है और उसमें से कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जो जहां पर एनक्रोचमेंट हुआ हुआ है कुछ प्लॉट्स के ऊपर, तो उन प्रॉपर्टीज़ का जो डिस्प्यूट रिजोल्यूशन करके उनको मोनेटाइज किया जा सके और वहां से पैसा जुटाया जा सके। तीसरा जो पॉइंट है वो है एचआर और एजेंसी ट्रांसफॉर्मेशन से जुड़ा हुआ, जिसमें एलआईसी ने दो ग्लोबल एजेंसीज के साथ करार किया है और जो एजेंट का जो वर्कफोर्स है 14 लाख एजेंट्स का, उसको पूरा रिवैम्प करने के लिए, उनकी कार्यप्रणाली को बदलाव करने के लिए प्रोजेक्ट जीवन समर्थ को भी लॉन्च किया गया है। और इस जीवन समर्थ प्रोजेक्ट के जरिए zonal offices, district offices, branch offices, वहां पर जो ऑपरेशंस होते हैं उसको भी रिव्यू किया जाएगा और रिवैम्प किया जाएगा। चौथा पॉइंट है प्रोडक्ट मिक्स का। जिस तरह से एलआईसी का जो प्रोडक्ट मिक्स है वो मार्केट शेयर के साथ साथ प्रॉफिटेबिलिटी पे भी फोकस किया जाए और प्रोडक्ट मिक्स पे नॉन पार प्रोडक्ट है उस पर फोकस किया जाए और वीएनबी मार्जिन जो एलआईसी का पिछले साल से बढ़ के अब सोलह दशमलव सोलह परसेंट से ज़्यादा पहुंच गया है और इसी स्पीड पे अगर वीएनबी मार्जिन बढ़ता है तो 25 परसेंट तक वीएनबी मार्जिन पहुंच सकता है, जबकि एलआईसी ने आईपीओ के वक्त में जो गाइडेंस दिया था वीएनबी मार्जिन का 31 मार्च 2027 तक का गाइडेंस दिया था, लेकिन इस स्थिति में अब 2026 तक ही 25 परसेंट के स्तर पर वीएनबी मार्जिन पहुंच जाएगा प्रोडक्ट मिक्स की स्ट्रेटजी की वजह से। और आखिरी जो पॉइंट है वो है वैल्यू फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। जिस तरह से एलआईसी का कुल जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है वो बयालीस लाख करोड़ से ज़्यादा का है। एफ वाई ट्वेंटी फोर के अंदर इन्वेस्टमेंट के इक्विटी इन्वेस्टमेंट में साठ हज़ार करोड़ की प्रॉफिट बुकिंग हुई थी। पिछले एक साल के अंदर एलआईसी के स्टॉक ने भी शेयर होल्डर्स को करीब पचहत्तर परसेंट तक का रिटर्न दिया है। तो इन सब से किस तरह से इन्वेस्टर्स को, शेयर होल्डर्स को वैल्यू दी जा सके, तो ये पांच पॉइंट स्ट्रेटजी है वो फिनमिन के द्वारा एलआईसी को सुझाई गई है और बहुत सारे पॉइंट्स पे एलआईसी काम भी कर रहा है, जिसका थोड़ा बहुत रिजल्ट भी देखने को मिल रहा है।
हम्म ठीक है, तो आ, सरकार ने एलआईसी को पांच पॉइंट बताए हैं जहां पर कि वो काम कर सकते हैं, रणनीति बनाना अपनी शुरू कर सकते हैं। आ, खबर तो थोड़ी आ, अच्छी है, वैल्यू आ सकता है इसमें आ, इस खबर के चलते एलआईसी में, लेकिन क्योंकि आज पूरा मार्केट ही गिरा हुआ है इस वजह से एलआईसी भी देखिए आज सात परसेंट नीचे कारोबार कर रहा है। अनुराग, बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये एक्सक्लूसिव जानकारी देने के लिए। बाजार पर नजर डालें तो अब हम देख रहे हैं कि आज कुछ सेक्टर, कुछ स्पेस आज काफ़ी ज़्यादा टूट रहे हैं, लेकिन इसमें एफएमसीजी stocks बाजार को संभालने का काम कर रहे हैं। मैरिको देखिए एक परसेंट ऊपर है, H U L, Nestle, Nestle पे तो अभी आदित्य सलाह भी दे रहे थे, ब्रिटानिया, डाबर, टाटा कंज्यूमर, ये सब भी हरे निशान में आज हम देख रहे हैं कि आ, कारोबार हो रहा है और फोर्टिस हेल्थ केयर और एल्केम लैब्स भी हल्के हरे निशान में ट्रेड कर रहे हैं। आदित्य, फार्मा स्पेस से क्या कुछ अच्छा लग रहा है आपको एंट्री लेने के लिए?
देखिए, फार्मा स्पेस में मुझे लगता है सन फार्मा एक अच्छा कैंडिडेट है, लार्ज कैप है, अभी थोड़ा सेफ्टी को चेज करना चाहिए इंस्टेड ऑफ रिटर्न। तो सन फार्मा एक अच्छा हाइडिंग स्पेस है, इस पे बुलिश नजरिया बना सकते हैं वन सेवन टू फाइव में, और स्टॉप लॉस रखना चाहिए वन सिक्स सेवन जीरो का, और टारगेट रहेंगे इसमें वन सेवन सेवन जीरो से लेके वन एट टू जीरो।
हम्म बिल्कुल आदित्य, डिस्कशन आज थोड़े सेक्टर स्पेसिफिक ही रखने होंगे क्योंकि stocks तो टूटते ही जा रहे हैं। थोड़ी देर पहले भी हम कुछ stocks, मैं कुछ stocks आइडेंटिफाई कर पाई थी, लेकिन वहाँ से तो और ज़्यादा गिरावट आ चुकी है। अभी फ़िलहाल कौन सा सेक्टर है जो आपको बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं दे पा रहा है और जहाँ से आप अगर होल्डिंग है तो फिलहाल एग्जिट करने की ही सलाह देंगे?
देखिए, मुझे लगता है अगर शॉर्ट टर्म के हिसाब से थोड़ा रिबाउंड आ सकता है, बट लॉन्ग टर्म नजरिया है तो बैंकिंग से थोड़ा सा दूर रहना चाहिए मुझे लगता है। आ, दो तीन महीने का अगर नजरिया है, बीच में उतार चढ़ाव आते रहेंगे। आज रात को भी फेड की मीटिंग है, कुछ कमेंट आ जाएगा तो बाजार दो तीन परसेंट ऊपर भाग जाएगा या दो तीन परसेंट गिर जाएगा, तो ये हो सकता है, इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। बट अगर दो तीन महीने का नजरिया है तो मुझे लगता है बैंकिंग सबसे ज्यादा हिट हो सकता है, उससे थोड़ा सा दूर रहना चाहिए।
ठीक है, तो बैंकिंग एक ऐसा स्टॉक है फिलहाल दो तीन महीने के लिए दूर रहने की सलाह। आदित्य, एक और सवाल होगा आपसे। इस बाजार में अब सब यही जानना चाह रहे हैं कि एंट्री लेने के लिए क्या सही रहेगा। अगर किसी स्टॉक में इस गिरावट के दौर में धीरे-धीरे कहीं पर एसआईपी करनी अगर शुरू करें तो वो कौन-कौन से stocks हैं जो आपको अच्छे लग रहे हैं? नेस्ले और सन फार्मा आपने बताया, फार्मा और एफएमसीजी आपको अच्छा लग रहा है, और कोई स्टॉक जिसमें कि आज भारी गिरावट है वहाँ पर धीरे-धीरे थोड़ी बहुत बाइंग करना शुरू करनी चाहिए, ऐसा कोई स्टॉक आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं आज?
आ, बिल्कुल, देखिए ऐसे stocks होते हैं, बट इसके लिए करेक्ट गाइडेंस बहुत जरूरी है। जैसे अगर कोई एसआईपी कर रहा है तो ऐसा एक्सपेक्ट नहीं करे कि आज एसआईपी करेगा तो तीन छह महीने में अच्छा रिटर्न मिलेगा, तीन छह महीना बुरा रिटर्न ही मिलेगा, क्योंकि बाजार अगर डाउन साइकिल में है, डाउनवर्ड ट्रेंड में है, तो एक साल बाजार बिल्कुल हैरान करने वाला है। तो ये अगर नजरिया है दिमाग में कि हाँ एक साल नेगेटिव रिटर्न होंगे तो चलेगा, तो एसआईपी करनी चाहिए तीन तीन साल के लिए, क्योंकि पहला साल तो दिक्कत भरा रहेगा और सेकेंड ईयर से रिकवरी आएगी, थर्ड ईयर प्रॉफिटेबिलिटी आएगी। एसआईपी इस सोच के साथ करनी चाहिए। तो तीन से पांच साल का अगर नजरिया है तो बिल्कुल एफएमसीजी बास्केट आउट परफॉर्म कर सकता है। इसमें गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट मुझे अच्छा लगता है, हिंदुस्तान यूनिलीवर अच्छा लगता है, आईटीसी अच्छा लगता है, और और फार्मा स्पेस से मुझे सन फार्मा अच्छा लगता है, औरोबिंदो फार्मा अच्छा लगता है, डिविस लैब अच्छा लगता है। तो ये सारे स्टॉक पे ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर अभी पॉजिटिव बन रहे हैं और इन जनरल डिफेंसिव काउंटर बाजार को आउट परफॉर्म करते हैं डाउन साइकिल में। डाउन साइकिल चलेगी, सब स्टॉक करेक्ट होंगे, ये कम करेक्ट होंगे, और जब आप साइकिल चालू होगी तो जल्दी से हाई लगाएंगे। तो इस सोच के साथ लंबे नजरिए के साथ करना है तो इसमें आगे बढ़ सकते हैं।
जी जी जी, तो आईटीसी, सन फार्मा और औरोबिंदो फार्मा, डिवीज लैब, ये कुछ stocks आदित्य ने पोर्टफोलियो लाइक स्टॉक है आइडेंटिफाई किए। तीन से पाँच साल का समय आपको देना होगा। ऐसा ही एक और स्टॉक हमारे लिए ढूंढ कर लाए हैं सनी अग्रवाल, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं और रुक करते हैं अगले सेगमेंट का मिड कैप के महारथी।
Sunny ji thank you so much. समय की थोड़ी कमी है, क्विकली बताइए आपके रडार पर कौन सा स्टॉक है आज?
Yeah good afternoon Pooja ji. I think पहला स्टॉक रहेगा REC limited with investment horizon of 12 to 18 month and price target of 650। काफी अच्छे नतीजे हमने देखे थे कि ये क्वार्टर में आए थे कंपनी के। पावर फाइनेंस कंपनी है। uh, अगर मैं थोड़ा सा लंबा होराइजन लेता हूँ, अगले तीन से पांच साल में इनकी जो लोन बुक है वो भी डबल होने वाली है इन फाइव इयर्स, जो कि एक पंद्रह परसेंट केगर ग्रोथ को दर्शाता है। I think gradually definitely portfolio में एक्यूमुलेट कर सकते हैं, ये जो फॉल है इसका एडवांटेज लिया जा सकता है। और मेरा दूसरा पिक रहेगा Amara Raja energy and mobility limited, जो कि पहले अमारा राजा बैटरी के नाम से जाना जाता था। तो इसे पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं मीडियम टू लॉन्ग टर्म के लिहाज से with price target of 1750। Basically during the weekend काफी अच्छे नतीजे कंपनी ने पेश किए थे, हालांकि आज मार्केट करेक्शन के चलते हमने ये स्टॉक में भी एक करेक्शन होते हुए देखा है। तो अच्छा मौका है medium to long term portfolio में क्वालिटी बिजनेस ऐड करने का। और डेफिनेटली मुझे लगता है कि जब मार्केट रिवाइव होगा तो उन्हीं कंपनी में सबसे पहले रिवाइवल देखा जाएगा जहां नतीजे काफी स्ट्रांग थे ड्यूरिंग द जून क्वार्टर।
ठीक है, तो आरईसी में छः महीने के लिए साढ़े छः सौ का लक्ष्य आप देख सकते हैं। मौजूदा स्तर पर खरीदारी करने के अच्छे मौके नजर आ रहे हैं। Sunny ji thank you so much आपका समय देने के लिए, और आदित्य जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद आज समय देने के लिए। फिलहाल इस शो में इतना ही।